मानसं वापराधम्। शान्ति शान्ति शान्तिः। जलेऽस्मिन् सन्निधिं।
राम राम, मैं pandit sk mishra। पिछले वीडियो में हमने मस्सों पर विशेष रूप से चर्चा किया है। किसी स्त्री जातक या पुरुष जातक के शरीर में कहाँ कहाँ पे मस्से होंगे तो उसका क्या क्या शुभ या अशुभ प्रभाव पड़ेगा। इस वीडियो में भी हम एक नए विषय के साथ उपस्थित हुए हैं। यहाँ पर भी हम मस्सों से संबंधित कुछ विशेष तथ्यों के बारे में, कुछ रहस्यों के बारे में जानकारियां देंगे। वीडियो को बिना स्किप किए ध्यान से देखने का, सुनने का और समझने का प्रयास करें। अगर किसी जातक के टखने पर मस्सा होता है तो इसको अशुभ माना जाता है, बहुत शुभदायक नहीं माना जाता है टखने का मस्सा। ऐसा मस्सा बन्धन में डालने वाला होता है। ऐसा जातक किसी चाकरी के लिए विवश हो जाएगा। कुछ विद्वान ऐसा भी मानते हैं कि ऐसा व्यक्ति किसी अपराध के चलते बंदी हो सकता है, जेल में, कारागार में बंदी होने का भी संकेत देता है टखने पर मस्से का पाया जाना। अगर किसी स्त्री जातक या पुरुष जातक के नितंब पर मस्सा है तो यह उनके अनैतिक संबंध को दर्शाता है। ऐसे स्त्री या पुरुष कभी-कभी दूर देश की यात्रा भी करते देखे गए हैं। यदि मस्सा किसी स्त्री जातक या पुरुष जातक के पांव के अंगूठे पर है तो ऐसे जातक या जातिकाओं को काफी प्रतिष्ठा मिलती है। मगर अंगुलियों पर पाया जाने वाला मस्सा चाहे स्त्री जातक के हो या पुरुष जातक के, प्रायः शुभ नहीं होता है। ऐसे जातक जातिकाओं के मान सम्मान में हानि का संकेत देता है उंगलियों पर पाया जाने वाला मस्सा। ऐसे स्त्री या पुरुष को किसी न किसी बन्धन में पड़ जाना पड़ता है और यह बन्धन कारागार का नहीं है, यह बन्धन पारिवारिक बन्धन होता है। मैंने यहाँ भली भांति समझाने का प्रयास किया है मस्सों के बारे में। अगर मस्सों से कुछ अशुभ प्रभाव है तो बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं है। हर समस्या का समाधान अवश्य है। इसके लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। फिर भी अगर आपको लगता है कि आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई आर्थिक समस्या, कोई मानसिक समस्या या कोई शारीरिक समस्या हो जिससे आप पीड़ित हो, परेशान हो, चाहे समस्या दाम्पत्य जीवन को लेकर के है, पति पत्नी में अनबन हो, सास बहू में अनबन हो, या आपका विवाह नहीं हो पा रहा है, विवाह में अनेकों प्रकार की बाधाएं आ रही हैं, या कभी-कभी विवाह होते होते प्रायः कट सा जाता है, या किसी प्रकार की कोई भी समस्या विवाह से जुड़ी हो, या मन चाही शादी करना चाहते हैं, प्रेम विवाह करना चाहते हैं, तो बिल्कुल निराश होने की आवश्यकता नहीं है। अपना तुरंत का खींचा हुआ फोटो, डेट ऑफ बर्थ का डिटेल, हस्तरेखा का फोटो हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मैं आप लोग की Energy को रीड करके, हस्तरेखा को रीड करके, कुंडली को रीड करके आप लोग का उचित मार्गदर्शन करूंगा। और आवश्यकता पड़ी तो यंत्रों के माध्यम से, तंत्रों के माध्यम से, मंत्रों के माध्यम से, व अन्य भारतीय विद्याएं व अन्य साधनाओं के माध्यम से आप लोग का उचित समाधान भी करूंगा। हमारी भारतीय विद्याओं में, भारतीय साधनाओं में इतनी क्षमता है, इतनी दिव्यता है, इतनी भव्यता है कि वह विश्व की समस्त समस्याओं का समाधान पल भर में, क्षण भर में कर सकती है। और आप सब हमारे माध्यम से अपने घर बैठे अपने सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान करवा सकते हैं। और यदि आप अपने घर बैठे सम्मोहन साधना, आत्मसम्मोहन साधना, दिव्य वशीकरण साधना, चित्र वशीकरण साधना, कामधेनु साधना, दिव्य ऊर्जा साधना व अन्य विद्याएं व अन्य साधनाएं सीखना चाहते हैं तो भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। राम राम।